कॉलिनी की रहवासियों ने थाने का घिराव किया पैसे देकर गुंडों को बला कर हमें गुंडा गर्दी दिखाते हैं और मार पीट भी करते हैं इसी बात को लेकर आज रहवासियों ने किशन गंश थाने का घिराव किया और आवेदन दिया कि इन पर सक्ते सक्त कारवाही की जाए ऐसी कई कोलने में कोलनाइजर द्वारा अपनी मनमानी की जा रही है तो कहीं अवेद वसूली कर रहे हैं तो कहीं गुंडों को भेज कर रहवासियों को धमकाया जा रहा है साथ ही रहवासियों ने पुलिस का CCTV फोटेज भी दिया जिसमें गुंडे द्वारा रहवासियों से मारपीट की गई करें अब करी हमारे साथ को नुच सैंड़ा कर दो शेच की तुम अपर्ले करने के लिए और कर लगाओ हमारे उपर एक महीने का भी पेंडिक अर्वार मेने बसूलो कि हमेशा की हैं पर मनमानी चलती आई है और हमेशा अवेद वसूली करवा रहा है और कल भी उसने मनमाना बिल दिया एक फैनली से उसने विवाद किया था उनके साथ मारपीड भी कि कुछ गुंडों ने और उसके बाद आज उसी के पक्ष में हम लोग नीचे आये थे कि क्यो आप लोग इस तरह की मनमानी वसूली कर रहे हो तो इस पर उन्होंने हम पर हमला कर दिया और उनके जो जो गुंडे उन्होंने भेजे थे उन्होंने डारेक्ट हम लोगों को मारना यहां थे कि हमको और लेडिसों को भी मारना सुरू कर दिया उन्होंने क्या कारण बस यही इलेक्टिसिटी का और मेंटेनेंस का जिसमें से 90% लोग भर चुके हैं मुस्किल से 1 या 2% इसे हैं जिनका किसी कारणवस नहीं भर पाए हैं लोगडाउन की इस्तिती में तो इस वज़े से उन्होंने सभी को तार्गेट किया कल रात को काफी लोगों की लाइटें भी बंद एइसको पापल्पेशर मुद भी लेक्ति मिलिए कैना है कि मेरे 50 अगुक और ढालनाइजर का को रिख करना है कि इसको टीर इसको .' तो जो अपने बचे हुए पैसे, पॉलोनाइजर ने अपने जो उनके कर्मचारी है, उनको लेने के लिए बेजा था, इसको लेकर के जब वहाँ पर ये कर्मचारी गए तो वहाँ पर जिवास फुरू हो गया, और मार्पीट हुई है वहाँ पर, दो यक्तियों को चोट लग कर्मचारी है